ये जब रभी देखा है तारिक की नजरों ने लम्हों ने खता की थी सद्यों ने सजा पाई सलाम नमस्ते दस्रिया कालमा हूँ आपके साथ हर्शुता मुश्वा और आप देख रहे हैं टाइमस मेल कहते हैं कि अल्ला महरबान हो तो गधा पहलवान और अगर इनसान का वक्त बुरा चल रहा हो तो हाती पर बैठे शक्स को भी कुटा काट लेता है लेकिन तुर्की के साथ शायद ऐसा ही कुछ हो रहा है जिसको देखने के बाद हर कोई कह रहा है कि अल्ला महरबान तो गधा पहलवान लेकिन ऐसा नहीं है कि हम इस मुहावरे के जरीए गधा बता कर तुर्की को नीचा दिखा रहे हैं बलकि हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं जब इंसान मुश्कल दौर से गुज़र रहा हो तब भी उसके पास बहुत कुछ मौजूद होता है जिसका उसे इल्म नहीं होता दरसल तंग हाली से गुज़र रहा तुर्की के ऐसे भी करके अपने देश को मजबूत करना चाहता है और इसी बधाली की दौर में रातो रात तुर्की को बहुत बड़ा खजाना हाथ लगा है जिसकी वज़े से तुर्की की ताकत में बेहिसाब इजाफ हो गया ये खजाना के हाथ ऐसे वक्त में आया जब 2023 नजदीक आ रहा है साल 2023 वही दोर है जब तुर्क सामराज्य दरजनुव देशों में बिखर गया था अरब का बहुत बड़ा भुभाग कई हिस्तों में टक्सीम हो गया था जिसके बार आज बड़े-बड़े अर्भी देशों को अलग-अ के नाम से जाना जाता है तुर्क सामराज्य को खिलाफते उस्मानिया और ऑटमन एंपायर के नाम से भी जाना जाता है किसी जमाने में जब खिलाफते उस्मानिया सुपर पावर हुआ करता था तब उस्मानी सल्टनत से पश्टमी देश धर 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 कापते रहते थे दुनि लेकिन अब तो हर कोई तुर्की को आंग भी दिखा रहा है और तुर्की की कान के नीचे तमाचे लगाने के लिए भी उच्छल रहा है लेकिन अब तुर्की के हालात सुधर रहे हैं तुर्की अब धीरे धीरे अपनी ताकत में जाफा कर रहा है अब तुर्की दुनिया के ब कि पर लगाई गई पाबंदियों को सो साल पुरे होने वाले हैं लेकिन इन सो सालों में तुरकी ने बहुत से उतार-चुडास का सामना किया है। अपने पलकों पर सजवाया था तुर्की ने अपने अजीम सुल्तान अब्दुलहमीद सानी को दुश्मन से लड़ते देखा है तुर्की ने विदेशी मीडिया के उस प्रपगेंडा को देखा है जिसके जरिये उसके खिलाफ सौ साल पहले नफरत फलाए गई और जमकर एज जमीन पर बैते हुए लहू को देखा है लेकिन अब तुर्की इस हैसियत में आ चुका है कि वो यूरोप को ठंड में तरपा सकता है अब तुर्की इतना ताकतवर हो चुका है कि वो बड़े-बड़े देशों का जहास रोक रहा है अब तुर्की उस हैसियत तक पहुंच च कर लिया है तुर्की के हाथ में लगा खजाना ही 2023 का ट्वेलर माना जा रहा है आखिर क्या है कि 2023 का राज आखिर कौन सा खजाना लगा तुर्की के हाथ बताएंगे आपको और भी बहुत कुछ लेकिन आप अगर हमारे चानल पर नए हैं और पहली बार मारी वीडियो को देख चुके हैं माना जा रहा है कि तुर्की 2023 में अभर वो काम कर सकता है जो एकाजाद मुल्क करने का हक रखता है खासकर तुर्की अपनी जमीन में ड्रिलिंग भी कर सकता है लेकिन इससे पहले तुर्की ने तेल का विशाल भंडार हासिल कर लिया है अपने रिकॉर्ड रहे हैं तुर्की ने तेल बंडार मिलने का एलान ऐसे वक्त में किया जब ग्रीस की साथ उसका समुद्र में तेल की कोच को लेकर गंभीर विवाद चल रहा है राश्पती रजबतिया बर्दिगान ने सुमवार को काबिनेट की मीटिंग के बाद कहा कि हमने गबर पहार के अंदर 15 करोड बैरल तेल बंडार की कोच की है यह साल 2022 में जमीन पर गिर गई तेल की सबसे बड़ी खोज में शामिल है उस पूरे तेल बंडार का कीमत तकरीवन 12 अरब डॉलर है तुर्की की राश्पती ने कहा कि देश में जमीन पर तेल की कोच के लिए मायनिंग खुद शुरू हो गई है उन्होंने इससे पहले कहा था कि इस इलाके में तेल नहीं है तुर्की की राश्पती ने ये भी कहा कि आतंगवाद की कारण भी इलाके को छोड़ना पड़ा था तुर्की की प्लानिंग है कि रोजाना एक लाग बैरल ओयल का प्रड़क्शन कर दिया जा जा रहे हैं जिस इलाके में तेल की खोज होई है उसका नाम एक शहीद के नाम पर रखा गया है जो बारुदी सुरंगों की सफाई करने के दुरान शहीद हो गया था हाला कि इस से पहले साल 2020 में तुर्की को सोने का विश्वाल भंडार मिला था जिसका वजन 3.5 मिलियन और यानि तक्रीबन 99 टन मापा गया था जिसकी कीमत तक्रीबन 6 अरब डॉलर यानि तक्रीबन 44,000 करूड रुपए थी तुर्की का ये सोने का खजाना पर शिम्मत दिलाके कि सोगोत में मिला था तुर्की का आगले पास सालो में टार्गेट है कि सालाना सोने का उत्पादन 100 तन तक पहुंचाया जा सके हाला कि तेल के इस विश्वाल बंडार से तुर्की की अर्थववस्था को बड़ा फायदा मिलने की उमीद है हाला कि साल 2021 में सिकंदर की समय का ऐसा ही एक खजाना है जिसे बहुत ही बेश कीमती माना जा रहा है क्योंकि बहुत ही पुरानी खब अठारा सो साल पुराने हैं इनके अंदर खुबसूरत वॉल पेंटिंग्स है यानि दिवारों पर पेंटिंग की गई है इसके साथ ही कुछ बेश कीमती सामान भी मिला है जोने लोग हजाना कह रहे हैं ऐसा माना जा रहा है कि यह मगबरे रोमन एंपायर के वक्त पत्थरो को सिकाज कर बनाए गए थे तुर्की के एजियन सागर से पूरम में तकरीवन 180 किलोमीटर दूर इस तदैते हासिक शेहर ब्लांडोस में यह पथर से कटे मगबरे में रहे हैं इस शेहर को सिकंदर की वक्त में बनाया गया था रोमन और बाजेन टाइन अंपायर के वक्त मे करन कारिक्रम के चीफ हैं जनके मुताबिक ब्लांडोस में मौजूद इन मगबरों के अंदर परिवारों का दिपत्य था यानि एक मगबरे या उससे अदिक किसी एक परिवार के तो बाकि किसी और के जब भी किसी के परिवार में कोई मरता तो उसका अंदिम संसकार नहीं क है यह कैनियन दुनिया के सबसे बड़े कैनियन सिस्टम में से एक है ब्लांडोस के ही लोगों ने इस साकी घाजियों की धलान पर नेक्रोपॉलिस बनवाया था इस लाके में अंतम संसकार की प्रक्रिया यही थी कि मजबूत पत्थर को काट कर मगबरा बना दिया जाता था जिसके अंदर अंतम संसकार किया जाता था बिरोल केर ने कहा कि पुरातत वविद नेक्रोपॉलिस के बारे में पिछले देड़ सो सालों से जाते हैं लेकिन कभी भी ब्लांडोस में अस तरीके से खुदाई नहीं की गई थी इसलिए हमने साल 2018 में एक सिस्टम के तायर दिक सामराज्य के हीरो हैरून का मगबरा और पत्थरों से कटे मगबरे खुजे है नेक्रोपॉलिस में मिले 400 मगबरों में से 24 में दिवारों पर पेंटिंग्स मौजूद हैं लेकिन रोमन सामराज्य के खत्म होने के बाद कुछ गुमबदू के बेड़ों और मवेश्यों के आ होने का बंडार भी निकल रहा है लेकिन तेल का विश्याल बंडार हासल होने से तुर्की के आर्थिक हालात में कुछ सुधार आएगा हाला कि तुर्की ने रूस और चुईन के साथ अपने तालुक और मजबूत कर लिये हैं और अब देशों के साथ भी तुर्की कदम ताल कर रहा है ऐसे में तुर्की की विरोधियों के लिए साल 2023 काफी मुश्किल भरा हो सकता है बहराल चलते चलते आकर में आया भोजपुरी ने भी क्या खूप फरमाया है मिटती नहीं तारिक से कोई भी अबारत तारिक लगेगी की लिखा काट रहे हैं फिलाल इस वीडियो मे यार दोस्तों को भी शेयर करें और बेबाक निष्ट पक्ष स्वधंद्र पत्रगारता को सपोर्ट करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल क्राइम स्मेल को जरूर से सब्सक्राइब करें और हां बैल आगन की घंटी वाली बटन भी जरूर से दबा दिता कि आपको हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन फ़ोर ही मिल जाए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में इक नई कभर के साथ हर्शुता मुश्रा को दीजे जाजत जहलने किसी आपको दियो broadcast को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जलदी से सब्सक्राइब कर दे और ब champion भी प्र कर दें